हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 20 अप्रैल। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 20 अप्रैल 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो आपको डिटेल में बताई गई है। कल का क्विकली रिवीजन करेंगे पहले, उसके बाद आज के करंट अफेयर की तरफ बढ़ेंगे। विश्व विरासत दिवस या वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया गया, प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, जो कि 18 अप्रैल को। अप्रैल 2023 में दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बना सीरिया। आईआईटी हैदराबाद ये देश की सबसे बड़ी सुविधा DRDO industry academia centre of excellence का उद्घाटन यहाँ पर किया गया है। और अभी राज सुब्रमण्यम को प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया गया है। जम्मू कश्मीर ने किसान संपर्क अभियान शुरू किया है। और संयुक्त अरब अमीरात ये 2023 के व्यापारिक आंकड़ों के अनुसार भारत के लिए दूसरा सबसे महत्वपूर्ण निर्यात गंतव्य बन गया है, पहले पर अमेरिका है। दक्षिण कोरिया और अमेरिका ने जापान के साथ मिलकर के पूर्वी सागर के अंतर्राष्ट्रीय जल में त्रिपक्षीय मिसाइल रक्षा अभ्यास किया है। उत्सा पटनायक को मैलकम आदिसिया पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। और भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव और श्रीलंका ये पांच दक्षिण एशियाई देश मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश के पर्यटन प्रोत्साहन योजना का हिस्सा बनेंगे। पानी की कमी से निपटने के लिए जल बजट पेश करने वाला पहला राज्य बन गया है केरल। ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया एक मिनट में रिवीजन। अब आज की करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस दिन को विश्व लीवर दिवस के रूप में मनाया गया? तो दोस्तों अभी हाल ही में 19 अप्रैल को मनाया गया विश्व लीवर दिवस या कहें विश्व यकृत दिवस। ये जो विश्व यकृत दिवस होता है ना, ये यकृत के बारे में, यकृत बहुत ही महत्वपूर्ण अंग होता है मानव शरीर का, इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए कि इसको कैसे स्वस्थ रखा जाए, इससे जुड़ी बीमारियां क्या-क्या हो सकती हैं और इसको कैसे बचाया जा सकता है, इसके लिए ये दिवस मनाया जाता है। दोस्तों लीवर जो होता है हमारे शरीर का, ये जो हमारा माइंड है, माइंड के बाद दूसरा सबसे जो टफेस्ट, जो सबसे जटिल अंग है वो लीवर ही है और दूसरा सबसे बड़ा अंग भी है। तो इसीलिए वर्ल्ड लीवर डे मनाया जाता है। लीवर को स्वस्थ रखने, लीवर को, लीवर से जुड़ी बीमारियों के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये मनाया जाता है। क्लियर? प्रत्येक वर्ष 19 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व यकृत दिवस या विश्व लीवर दिवस, वर्ल्ड लीवर डे। इस बार की थीम रखी गई है be vigilant, do regular liver checkup, fatty liver can affect anyone. इस दिवस की शुरुआत हुई थी 2012 में। अब अप्रैल महीने के अभी तक जो जो महत्वपूर्ण दिवस आए हैं इनको आप यहाँ पर देख लीजिए। अभी कल परसों में मैंने रिवीजन कराया था तो आज रिवीजन नहीं करवाएंगे, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हम लोग बढ़ते हैं आगे।
हाल ही में किस राज्य के कुंबर अंगूर को जीआई टैग दिया गया? तो दोस्तों एक और जीआई टैग मिला है, इस बार तमिलनाडु के कुंबम अंगूर को मिला है जीआई टैग। तमिलनाडु का ये बहुत ही फेमस प्रोडक्ट होता है, अंगूर होता है ये कुंबुम ग्रेप्स, और इसे मिला है जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग यानी जीआई टैग। इसे देखो कुंबुम पनीर, थरचाई या कुंबुम अंगूर कहा जाता है और ये दक्षिण भारत का अंगूर शहर कुंबम घाटी में पाया जाता है मैक्सिमम। तो तमिलनाडु का कुंबम घाटी दक्षिण भारत का अंगूर शहर भी जाना जाता है इस नाम से भी। लगभग पचासी परसेंट का हिस्सा इसी क्षेत्र में उत्पादित होता है। जीआई टैग, जीआई मतलब जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग, 2003 में इसको एक्ट के रूप में पारित किया गया था। हालांकि इसके लिए बिल लाया गया था उन्नीस सौ निन्यानवे में, लेकिन ये बिल 2003 में जाकर के एक्ट बना और पहला प्रोडक्ट बना दार्जिलिंग की चाय, जिसे 2004 में जाकर के जीआई टैग मिला। तो जीआई टैग पाने वाला पहला प्रोजेक्ट प्रोडक्ट जो है ये क्या कौन सा है? दार्जिलिंग की चाय, याद रखना दार्जिलिंग की चाय। जीआई टैग पिछले दिनों में किसे किसे मिला है इनको रिवाइज कर लेते हैं। अभी मध्य प्रदेश के गोंड पेंटिंग को मिला है जीआई टैग, जम्मू कश्मीर के बासोहाली पेंटिंग को मिला है, छत्तीसगढ़ के नागरी दुबराज चावल को मिला जीआई टैग, बिहार के मिर्चा चावल को मिला जीआई टैग, उत्तर प्रदेश के लंगड़ा आम, वाराणसी के लंगड़ा आम, रामनगर भंटा, बनारसी पान, आदम चीनी चावल, इन चार को मिला जीआई टैग। और वहीं हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को यूरोपियन यूनियन के द्वारा जीआई टैग मिला है। असम के असमिया गमछा को मिला है, तेलंगाना के तंदूर रेड ग्राम को मिला, नागालैंड के नागा मिर्च और नागा खीरा को मिला जीआई टैग। ये प्रमुख जीआई टैग हैं, ठीक है ना, जो कि अभी हाल फिलहाल में दिए गए हैं। इनको आप याद करिए, रिवाइज करते रहिए, बार बार रिवीजन आपको कराया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे तमिलनाडु आया है, इसके बारे में जान लेते हैं। तमिलनाडु देखोगे आप इंडिया के मैप में यहाँ पर है, चेन्नई इसकी कैपिटल है। एम के स्टालिन ये डीएमके पार्टी से यहाँ के हैं सीएम, गवर्नर हैं आर एन रवि। और यहाँ पर झीलों की अगर बात करें तो पुलिकट झील है, कालीवली झील है, सिंगाल नंदूर है, मुदुमलाई है, गुइंडी है, पलक्कड़ दर्रा है और भरतनाट्यम, करगट्टम, ओलियट्टम प्रमुख यहाँ के लोक नृत्य हैं। और एक महोत्सव मनाया जाता है पोंगल, पोंगल याद रखना बहुत ही फेमस होता है। इसी अवसर पर होता है जल्लीकट्टू, जल्लीकट्टू होता है यहाँ पर। क्लियर है ना। यहाँ पर जिलों की संख्या बात करें अड़तीस है, विधानसभा सीटें दो सौ चौंतीस, लोकसभा में उनतालीस सीटें और राज्यसभा में अठारह सीटें जाती हैं। राजकीय पशु है नीलगिरी तहर, पन्ना कबूतर राजकीय पक्षी और बचनाग या ग्लोरी लिली जो होता है ये यहाँ का राजकीय पुष्प है।
आगे देखते हैं, हाल ही में कर्नाटक बैंक का अंतरिम सीईओ किसे नियुक्त किया गया? तो कर्नाटक बैंक के अंतरिम सीईओ बनाए गए हैं शेखर राव। एक्चुअली में महाबलेश्वर एमएस जो कि बहुत सालों से यहाँ पर थे, ये रिटायर हो चुके हैं। अब इनके रिटायरमेंट के बाद शेखर राव को अंतरिम सीईओ यानी कि इंटरिम सीईओ नियुक्त कर दिया गया है। हालांकि कुछ दिन बाद ही परमानेंट कर दिया जाएगा इन्हीं को, ठीक है, क्योंकि यही सीनियर मोस्ट अधिकारी हैं शेखर राव और ये अभी तक उसी बैंक में काम कर भी रहे थे, कर्नाटका बैंक में। तो यहाँ पर देखो आप, Karnataka bank appoints Shekhar Rao as a interim CEO, ठीक है। तो ये चीफ जनरल मैनेजर थे, अब इनको सीईओ बना दिया गया है, यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बना दिया गया है। कर्नाटक बैंक की स्थापना 1924 में हुई थी, बहुत ही पुराना बैंक है। मंगलोर में इसका हेडक्वार्टर है, ध्यान रखिएगा, कर्नाटक के मंगलोर में इसका हेडक्वार्टर है, बेंगलुरु मत बोल देना। एमडी और सीईओ अब शेखर राव बनने वाले हैं। आगे देखते हैं, हाल ही में भारत सरकार ने स्वच्छ गंगा मिशन के लिए कितने करोड़ रुपए की आठ परियोजनाओं को मंजूरी दी? तो दोस्तों भारत सरकार ने स्वच्छ गंगा मिशन में तेजी लाने के लिए आठ परियोजनाओं को मंजूरी दी है, जो कि 638 करोड़ रुपए की हैं। अब ये परियोजनाएं क्या करेंगी? स्वच्छ गंगा परियोजना जो चल रहा है, मतलब क्लीन गंगा मिशन जो चल रहा है नमामि गंगे के तहत, इसमें तेजी लाएंगे, जिससे गंगा की सफाई और तेजी से की जा सके। अब इससे रिलेटेड जो जो परियोजनाएं हैं उनको हम लोग यहाँ पर अच्छे से रिवाइज कर लेंगे, क्योंकि पूछा जाएगा अब यहाँ से, ठीक है। बाकी चीजें तो आप समझ सकते हो कि क्यों ये छह सौ अड़तीस करोड़ रुपए किस पर्पज से खर्च किए जाएंगे, सीवेज इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने, नदी के किनारे विकास, सतह की सफाई वगैरह के लिए। तो इससे उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, मतलब जहां जहां गंगा नदी जा रही हैं उन उन नदियों के उस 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 जगह पे, उन राज्यों के तटों पर ये सब चीजें किए जाएगा। नदियों के किनारे विकास, नदियों की सतह की सफाई, सीवेज इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह। यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन कब शुरू किया गया था, जिसके तहत ये स्वच्छ गंगा मिशन चलाया गया है। इसका जो पेरेंट है समझ लो, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन है, और इसी के तहत राष्ट्रीय गंगा परिषद है और जिसकी कार्यान्वयन शाखा के रूप में ये काम करता है स्वच्छ गंगा मिशन। तो इसे 2011 में शुरू किया गया था, ठीक है, बिल्कुल सही सुन रहे हो आप। 2011 में इसे शुरू किया गया था राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन, कांग्रेस पार्टी की तब सरकार थी। फिर नमामि गंगे कार्यक्रम जो है ये जून 2014 में केंद्र सरकार ने शुरू किया, नमामि गंगे प्रोजेक्ट, ओके, तो जिसके तहत इस सिस्टम में तेजी लाई गई। तो ये दोनों पॉइंट आपसे पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। आगे, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पांचवें हुन थैडो सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन किया? तो अभी हाल ही में मणिपुर के सीएम जो हैं एन बीरेन सिंह, एन बीरेन सिंह, इन्होंने पांचवें इन्होंने पांचवें हुन थाइडो सांस्कृतिक उत्सव का उद्घाटन किया है। यहाँ पर आप देख पाओगे ये थडाऊ कम्युनिटी के द्वारा यानी थडाऊ समाज के द्वारा ये मनाया जाता है हुन फेस्टिवल, ठीक है। तो हुन थैडो जनजाति बहुत ही फेमस वहाँ की जनजाति है एक मणिपुर में, उसके द्वारा मनाया जाता है। तो अभी कांगपोकपी मणिपुर में ये मनाया गया, पांचवा संस्करण था इसका। इसमें नृत्य, संगीत, भोजन, हस्तशिल्प इन सब के इवेंट्स हुए। मणिपुर में और कौन कौन से महोत्सव मनाए जाते हैं? तो मणिपुर में जब भी आए तो आप कुछ जो महत्वपूर्ण महोत्सव हैं जो कि हर साल मनाए जाते हैं, जैसे संगाई महोत्सव। संगाई महोत्सव, संगाई हिरन वहाँ का राजकीय पशु है, उसकी याद में उसके लिए मनाया जाता है एक प्रकार से। इसके अलावा सिरुई लिली महोत्सव मनाते हैं ये लोग, सिरुई लिली महोत्सव मनाते हैं। नाता संकीर्तन मनाते हैं, नाता संकीर्तन महोत्सव मनाते हैं। इसके अलावा संतरा महोत्सव मनाते हैं। इसके अलावा कचाई लेमन महोत्सव मनाते हैं, कचाई लेमन फेस्टिवल भी ये लोग मनाते हैं, ठीक है। तो मणिपुर में कई सारे महत्वपूर्ण महोत्सव मनाए जाते हैं। मणिपुर के बारे में आप देखोगे तो राजधानी इम्फाल है। इंडिया के मैप में ये रही लोकेशन मणिपुर की। CM N Biren Singh BJP party से हैं। यहाँ की गवर्नर हैं अनसुईया उइके। यहाँ पर झीलों में दोस्तों लोकटक झील है जो कि बहुत ही फेमस है। ये फ्लोटिंग लेक कही जाती है, दुनिया की इकलौती फ्लोटिंग लेक है, यानी तैरती हुई झील है। और इसी के ऊपर है कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क, ये भी तैरता हुआ रहता है क्योंकि लोकटक झील के ऊपर है, तो इसे दुनिया का इकलौता तैरता हुआ नेशनल पार्क भी कहा जाता है। तुजू दर्रा है, मणिपुरी नृत्य, पुंगचोलम नृत्य भी होता है यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा लोकसभा में सीटें यहाँ पर दो जाती हैं, राज्यसभा में एक, विधानसभा में साठ और जिलों की संख्या है सोलह। संगाई हिरण यहाँ का राजकीय पशु है और राजकीय पुष्प है सिरोही कुमुदनी। मणिपुर देखो अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है नागालैंड से, नीचे मिजोरम से और इधर असम से। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य में मैंग्रोव पिट्टा पक्षी पाए गए जिन्हें आईयूसीएन द्वारा निकट खतरे से जुड़ा हुआ घोषित किया जा चुका है? तो दोस्तों अभी हाल ही में ओडिशा में मैंग्रोव पिट्टा पक्षी पाए गए। ओडिशा के भीतरकनिका नेशनल पार्क में ये देखे गए हैं। इन्हें आईयूसीएन के द्वारा निकट खतरे से जुड़ा घोषित किया गया है। इस क्वेश्चन में आपको बहुत सारे ऐसे पॉइंट जानने को मिलेंगे जो कि एग्जाम में डायरेक्टली देखने को मिलते हैं क्वेश्चंस। यहाँ पर देखिए आर्टिकल है द हिंदू का आपके सामने, इसमें बताया गया है first ever census find 179 mangrove pitta birds. ये मैंग्रोव पिट्टा पक्षियों के रूप में जाने जाते हैं, मैंग्रोव पिट्टा बर्ड के रूप में जाने जाते हैं। इन्हें विलुप्त घोषित किया जा चुका है या निकट खतरों से जुड़ा घोषित कहे किया जा चुका है। अब देखो ये उड़ीसा के मैंग्रोव वन क्षेत्रों में ही पाए जाते हैं, उड़ीसा में और पश्चिम बंगाल के एरिया में।
यहीं पर मैंग्रोव क्षेत्र होते हैं, मैंग्रोव वन के क्षेत्र पाए जाते हैं। आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है कि भारत में मैंग्रोव वन जो है किस जगह पर, किन राज्यों की तरफ पाए जाते हैं, तो आप बताइएगा पूर्वी राज्यों की तरफ, या फिर अगर ऑप्शन में उड़ीसा, पश्चिम बंगाल वगैरह करके दिया रहे तो आप ये बता सकते हैं। ठीक है, अगर नेशनल पार्क के रूप में दिया रहे तो आप बताएंगे Bhitarkanika national park, Sundarban national park, ये सभी जो एरिया है यहाँ पर, ये सभी जो वन है ये मैंग्रोव टाइप के वन है। ठीक है, तो मैंग्रोव टाइप के जो वन है वहां पर ये मैंग्रोव पिट्टा पक्षी पाए जाते हैं। ठीक है, मैंग्रोव वनों से रिलेटेड क्वेश्चंस कई बार एसएससी पूछा हुआ है। अभी इसे इसकी जनसंख्या का विश्लेषण किया गया तो 179 पाए गए। ठीक है, उड़ीसा का भीतरकनिका नेशनल पार्क ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव पारिस्थितिकी औद्योगिक क्षेत्र भी होता है। इतना क्लियर। अब आया है उड़ीसा। देखो आज कई राज्य आए हैं तो आज राज्यों को आप बहुत बार देखेंगे कई सारे क्वेश्चन में। उड़ीसा देखोगे आप, यहाँ पर है मैप में इंडिया के नवीन पटनायक, ये बीजू जनता दल पार्टी से, बीजेडी पार्टी से यहाँ के सीएम हैं। गवर्नर हैं प्रोफेसर गणेशी लाल। चिल्का झील यहाँ पर है, चिल्का झील ये first Ramsar site of India है, first Ramsar site of India है। ठीक है, पहली रामसर साइट घोषित की गई थी। साथ ही साथ भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील है ये, खारे पानी की सबसे बड़ी झील होती है। अंशुपा झील है, कांजिया झील यहाँ पर है। Nandan Kanan zoological park, Bhitarkanika national park, Chandaka Hathi Vihar, Simlipal राष्ट्रीय उद्यान ये यहाँ पर है। लोक नृत्य में बात करें तो घुमरा, छाऊ, सांवरी सांचरा, पैकरा, गरुड़ वाहन प्रमुख लोक नृत्य यहाँ पर होते हैं। उड़ीसा का कटक, जगन्नाथ मंदिर, कोणार्क, पारादीप है। कोणार्क को ही दोस्तों कहा जाता है ब्लैक पैगोडा, ब्लैक पैगोडा के नाम से भी जाना जाता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। में टोटल जिले हैं तीस, विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें, लोकसभा में इक्कीस और राज्यसभा में दस सीटें जाती हैं। राजकीय पशु यहाँ पर सांभर होता है, राजकीय पशु भारतीय रोलर और राजकीय पुष्प होता है अशोक। अगला क्वेश्चन, हाल ही में Wisden cricketer of the year की लिस्ट में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो वो बन गई हैं हरमनप्रीत कौर। हरमनप्रीत कौर भारतीय टीम की ये भारतीय महिला टीम की ये खिलाड़ी हैं और इनकी कैप्टेंसी में ही भारत ने कॉमनवेल्थ गेम में सिल्वर मेडल जीता था। इनकी उपलब्धियों को देखते हुए 2022 में इनकी परफॉर्मेंस को देखते हुए Wisden cricketer of the year की लिस्ट में इन्हें शामिल किया गया। अच्छा, इन्हीं के साथ साथ में एक और खिलाड़ी को शामिल किया गया है, सूर्य कुमार यादव को। सूर्य कुमार यादव, अगर आपको याद हो तो पिछली साल 2022 में इन्होंने तो बवाल ही मचा दिया था। 2022 में बहुत ही बेस्ट परफॉर्मेंस दी थी सूर्य कुमार यादव ने। हरमनप्रीत कौर जो है, इन्होंने भी बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दी थी महिलाओं टीम, महिला टीम के लिए।
देखिए एक एक करके दोनों के बारे में जानते हैं। Surya Kumar Yadav T twenty international में 2022 में कुल ग्यारह रन बनाए, जो कि एक कैलेंडर ईयर में अभी तक का किसी भी इंडिविजुअल के द्वारा बनाया गया सबसे ज्यादा रन है। ठीक है, सूर्य कुमार यादव ने बनाए थे और इन्होंने टी ट्वेंटी में शतक और अर्धशतक भी लगाए, जिसमें से तीन अर्धशतक तो वर्ल्ड कप में इन्होंने लगाए थे। वहीं हरमनप्रीत कौर की कप्तानी में कॉमनवेल्थ गेम में सिल्वर मेडल जीता गया। साथ ही साथ इंग्लैंड को उसके घर में जा करके पहली बार 1999 के बाद पहली बार तीन जीरो से सफाया किया गया, उसको हराया गया। ठीक है, भारतीय महिला टीमों ने हराया। तो ये देखिए दोनों अचीवमेंट है दोनों की, और इस वजह से Wisden T twenty player of the year में इन दोनों को शामिल किया गया है। ये दो भारतीय खिलाड़ियों को शामिल किया गया है। आगे देखते हैं, हाल ही में सरकार ने सीमांत ग्रामीण महिलाओं को स्वयं सहायता समूहों के दायरे में लाने के लिए कौन सी योजना शुरू की? तो दोस्तों अभी हाल ही में सरकार ने संगठन से समृद्धि नाम की एक योजना शुरू की है और ये योजना है स्वयं सहायता समूहों के लिए, जो सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप्स होते हैं ना, उनके लिए ये शुरू किया गया है। आपको अगर पता हो, सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप्स ये एक बहुत बड़ा एक इकोसिस्टम बन गया है। इसके तहत गांवों में छोटे-छोटे ग्रुप्स के रूप में महिलाएं होती हैं और इन ग्रुप्स के थ्रू वो अपना अपना कुछ भी करते हैं, मतलब चाहे अपना उद्यम स्टार्ट करें या फिर जो भी स्टार्टअप करती हैं, उनमें सरकार की द्वारा मदद की जाती है, फाइनेंशियल हेल्प की जाती है, लोन वगैरह दिए जाते हैं और इस लोन पर इंटरेस्ट नहीं लिया जाता है। और कई सारी रिपोर्ट्स आई हैं जिसके मुताबिक ये बताया गया है कि ये जो सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप्स हैं, इनकी वजह से गांवों में, ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा विकास देखने को भी मिला है। क्योंकि ओवरऑल जब ये सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप्स जब धन पाती हैं, मनी इकट्ठा करती हैं, तो ये कोई ना कोई स्टार्टअप अपना करती हैं, छोटा मोटा उद्यम करती हैं। कोई ज़रूरी नहीं है बड़ी कंपनी बनाए, मतलब कि छोटा मोटा कुछ ना कुछ कारोबार धंधा अपना करती हैं, जिससे उस गांव का भी हेल्प होता है, उस गांव के नागरिकों का भी विकास होता है। तो अभी इसी को थोड़ा सा और नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए संगठन से समृद्धि नाम की एक नई योजना शुरू की गई है भारत सरकार के द्वारा। इसके तहत पचहत्तर हजार से ज्यादा सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप्स को सहायता प्रदान की जाएगी भारत के ग्यारह राज्यों में, जिससे वो अपना व्यवसाय शुरू कर सकें और इसे और ज्यादा विस्तार कर सकें। क्लियर है? आगे देखते हैं। 2023 में पुरुषों की हॉकी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी कौन सा भारतीय शहर करेगा? तो ये मेजबानी दोस्तों अब करेगा चेन्नई। चेन्नई में होने वाली है मेजबानी। भारत पहली बार मेजबानी करने जा रहा है हॉकी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी की। तो 2023 में चेन्नई में होगा, यानी इसी साल होगा, लेकिन कब होगा, किस महीने होगा? अगस्त महीने में होगा। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है स्पोर्ट्स स्टार का, Chennai to host Asian Champions Trophy 2023। ये पिछली बार अभी तक कभी नहीं हुआ था भारत में।
तीन से 12 अगस्त 2023 को ये आयोजित किया जाएगा। भारत पहली बार मेजबानी कर रहा है। भारत हालांकि दो बार विजेता भी रह चुका है 2011 और 16 में, और इस बार मेजबानी कर रहा है। हॉकी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी है। भारत हॉकी विश्व कप की भी मेजबानी किया था, अभी हॉकी विश्व कप की मेजबानी किया था 2023 की। कहां पर हुआ था? उड़ीसा में हुआ था। उड़ीसा के राउरकेला और भुवनेश्वर शहरों में हुआ था। जीता कौन, विजेता कौन रहा? विजेता रहा जर्मनी। जर्मनी ने बेल्जियम को हरा करके ये जीत लिया हॉकी विश्व कप। 2018 वाला ही भारत में ही हुआ था, उड़ीसा में ही हुआ था। आगे देखते हैं, हाल ही में एंजेला मार्केल को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों एंजेला मार्केल ये जर्मनी की पूर्व चांसलर हैं और इनको जर्मनी के ही अभी सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है। एंजेला मार्केल यहाँ पर आप देख पाओगे decorated with highest German honour. अच्छा, एक चीज और, कुछ दिन पहले ही अगर आपको याद हो तो इनको यूनेस्को यूनेस्को के यूनेस्को के शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा भी गया जब से इन्हें सम्मानित किया गया है। कई शिफ्ट में इसको एसएससी ने पूछा, सीजीएल में भी, सीएचएसएल में भी, आने वाले आपके एमटीएस एग्जाम में भी पूछा जाएगा और भी जो भी एग्जाम है स्टेट लेवल के उसमें ये पूछा जाएगा। यूनेस्को पीस प्राइज बहुत बड़ा सम्मान होता है, तो ये मिला है एंजेला मार्केल को। ध्यान रखिएगा, नोबेल पीस प्राइज अलग है, यूनेस्को पीस प्राइज अलग है। तो यूनेस्को पीस प्राइज इन्हें मिला है, क्लियर है। तो एंजेला मार्केल को अभी जर्मनी का भी हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिला है, जो कि है order of the merit grand cross. इसको वहां के जो प्रेसिडेंट हैं फ्रैंक वाल्टर स्टेनमायर, उन्होंने सौंपा है। ये अभी तक केवल तीन ही चांसलर को मिल चुका है। जर्मनी के पूर्व तीन चांसलर को मिल चुका है। दो तो इनसे पहले पाए थे, कॉनराड एडेनाउर और हेलमुट कोल, और अब एक एंजेला मार्केल को मिला। ठीक है, एंजेला मार्केल 2005 से लेकर के 2021 तक जर्मनी की चांसलर रही। अभी चांसलर कौन है? एलोफ स्कोल्ज हैं। कौन है? एलोफ स्कोल्ज। तो ये तो थे आज के दिन के टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के पास। और कल का मैंने क्वेश्चन आपको बता देता हूं जो मैंने पूछा था आपसे, मोजाम्बिक की राजधानी क्या है? तो मापुटो होती है मोजाम्बिक की राजधानी। गुजरात और किस शहर के बीच सांस्कृतिक बंधन को बढ़ावा देने के लिए सौराष्ट्र तमिल संगम का आयोजन किया गया? तो गुजरात और तमिलनाडु के बीच में कल्चरल बॉन्डिंग को बढ़ावा देने के लिए सौराष्ट्र तमिल संगम सौराष्ट्र गुजरात में आयोजित किया गया। आज आपको क्या बताना है, सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस समारोह का आयोजन कहां पर किया गया, कब किया गया, मुख्य अतिथि किसे घोषित किया गया था, चुना गया था। जम्मू कश्मीर में किस धातु के उनसठ मिलियन टन का भंडार पाया गया? देखो हाँ, यहाँ पर कल एक मिस्टेक हो गया था और मुझे खुशी इस बात की हुई कि आप सबको ये अच्छे तरीके से याद हो गया है कि मैग्नीशियम नहीं लिथियम का भंडार पाया गया है। कल गलती से मैग्नीशियम मेरे मुंह से निकल गया था और लिथियम का ही भंडार पाया गया है और लिथियम की ही बैटरी बनती है, आप जानते हो अच्छे तरीके से। मैग्नीशियम बैटरी बनाने में कोई योगदान नहीं देता है।
लिथियम की बैटरी बनाई जाती है और लिथियम का ही भंडार पाया गया था। और इसी को करेक्ट करने के लिए और इसी को दोबारा से आपको अच्छे से तरीके से याद कराने के लिए यहाँ पर मैंने क्वेश्चन भी ले लिया है, जिससे वन लाइनर में भी आपको ये देखने को मिल जाए इसका सही आंसर। क्लियर है? तो इसका सही आंसर तो मैंने बता ही दिया है आपको। इस वाले क्वेश्चन के बारे में आप जो भी पता हो डिटेल में जरूर आंसर कीजिएगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। इसकी क्विज पीडीएफ आपको MJT App पर मिलेगी, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।